नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। विश्व कप 2019 का पहला सेमीफाइनल भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेला जा रहा है। मैच काफ़ी रोमांचक मोड़ पर है, लेकिन इस मैच के दौरान एक वक्त ऐसा भी आया जब टीम इंडिया के धुआंधार ओपनर कहें या फिर सबसे भरोसेमंद इस विश्व कप के खिलाड़ी Rohit Sharma की आंखों से आंसू निकल गए। वक्त ऐसा था कि जब हार्दिक पांड्या आउट हुए इकतीसवें ओवर में तो टीम डगमगा गई, क्योंकि हार्दिक पांड्या से काफ़ी उम्मीदें थी टीम को, धोनी से ऊपर उनको भेजा था, लेकिन जब उनका विकेट गिरा तो कहीं ना कहीं विराट Rohit Sharma के दिमाग पर काफ़ी असर हुआ उस विकेट का और उनकी आंखों से आंसू निकल आए। क्या कहेंगे अमीन जी, क्योंकि Rohit Sharma काफ़ी टीम के इस विश्व कप की बात करें तो भरोसेमंद खिलाड़ी रहे हैं, 600 से ज़्यादा रन बना चुके हैं, 5 शतक लगा चुके हैं। इस इस मैच में भी काफ़ी उम्मीद थी Rohit Sharma से, लेकिन ऊपर के तीनों ही बल्लेबाज फेल हो चुके हैं। लेकिन और जब हार्दिक पांड्या का विकेट गिरा तो Rohit Sharma की आंखों से आंसू निकल गए, देखा जा सकता पूरे उस समय।
नहीं, ये तो सही बात है, Rohit Sharma ही नहीं पूरा हिंदुस्तान जो है 130 30 करोड़ की जनता है जो अब क्रिकेट देख रहे हैं और जो क्रिकेट में दिलचस्पी रखते हैं वो स, और इन खिलाड़ियों में भरोसा था, चूँकि उनको ये भी भरोसा है कि भारत जो है फाइनल खेल के और जो है इंग्लैंड से ट्रॉफी लेके भारत आएगा, वो सभी रो रहे हैं।
हम्म और जिनको भरोसा था इन खिलाड़ियों पर। हम्म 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 हम्म
ये एक भावुक क्षण था, क्योंकि Rohit Sharma के दिमाग में ये बात चल रही थी कि अब अब लग रहा है कि हम जो है यहाँ से बैक टू the pavilion चले जाएंगे, इंडिया चले जाएंगे।
हम्म हम्म
और जो जो आशा थी हार्दिक पांड्या से कि वो तेज़ खेलते हैं और जो है किसी भी गेंदबाज का मोमेंट खराब कर देते हैं, इस वजह से मुझे मुझे लग रहा था कि वो भावुक हुए थे।
हाँ। हाँ। हम्म
आपने ये भी देखा कि अभी जो है छः विकेट गिरे हुए हैं और जो हमारे ऑफिस में भी काफ़ी लोग दुखी हैं इस बात को लेके।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसा नहीं है कि सभी दुखी हैं, पूरा भारत दुखी है कि भारत जो है कैसे फाइनल तक पहुंचे, और इसी वजह से वो शायद जो है उनके आंख में आंसू आ गए और जो भावुक क्षण उस देखने को मिला।
हम्म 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 बिल्कुल, मैं एक सवाल यहाँ पे ये भी करना चाहूँगा, क्योंकि हार्दिक पांड्या की बात हो रही है कि धोनी से पहले हार्दिक पांड्या को भेजना कितना जायज़ था, क्योंकि हार्दिक पांड्या टिक्कर खेलने के लिए नहीं जाने जाते।
नहीं, ये ये चीज़ें हो सकती, हो सकता हो मैनेजमेंट इस पे कुछ अपना जो है वो लगाया हो, एक्सक्यूज लगाया होगा कि अगर इन इनको जो है ऐसे भेज देते हैं तो हो सकता हो कि कुछ रन बने या कुछ जो है रुके।
हम्म हम्म क्योंकि पिच पर गेंदबाजों को मदद मिल रही थी, अच्छी गेंदबाजी हो रही थी, ऐसे समय पर धोनी को आना चाहिए था पहले, क्योंकि हार्दिक पांड्या इतने कहें तो अच्छा क्लासिकल बल्लेबाज नहीं है कि बॉल को डिफेंस अच्छा करते हैं, वो केवल तेज शॉट मारने के लिए जाने जाते हैं, तो धोनी को आना चाहिए था।
हम्म
मुझे ऐसा लगता है कि अपने कंधों पर जिम्मेदारी लेनी चाहिए थी धोनी को।
अभी भी अगर अभी भी फील्ड में हैं तो वो अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं, लेकिन ये था कि हो सकता हो कि जैसे विकेटों का जो पतझड़ लगा हुआ है और जैसे विकेट जल्दी जल्दी गिर रहे हैं, इसलिए सोचा गया होगा कि इनको थोड़ा सा लेट में भेजते हैं कि ये जाते हैं तो विकेट पे टिक के खेलते हैं और ये काफ़ी अनुभवी हैं, तो हो सकता हो कि मैच थोड़ा सा रुक जाए और विकेटों का जो पतझड़ जो है, आओ आओ सनम जाओ सनम वाली जो बात चल रही है वो रुक जाए, इसी वजह से ऐसा हुआ होगा, मेरा ये सोचना है।
हम्म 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 हम्म। हाँ, हाँ। हम्म।
और अभी देखिए कि एम एस धोनी और रविंद्र जडेजा ए, एक जो है इनमें दम है, ये जो है किसी भी किसी भी टीम के खिलाफ या कोई भी मैच जो है जो बदलने में दम रखते हैं।
हम्म। अभ्यास मैच में रविंद्र जडेजा ने अच्छी बल्लेबाजी की थी न्यूजीलैंड के खिलाफ ही।
हाँ, ये ये चीजें हैं, लेकिन अगर कर सकते हैं बशर्ते कि ये उस तरीके से करें तब टीम इंडिया।
पॉजिटिव माइंड से खेलें तो हो सकता है।
हाँ।
आ, बिल्कुल, जब कोई खिलाड़ी किसी भी देश का खिलाड़ी हो अपनी टीम के लिए लगातार अच्छा प्रदर्शन करता है। आ, Rohit Sharma ने भी लगातार अच्छा प्रदर्शन किया है, पाँच शतक लगाए हैं। आ, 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 Rohit Sharma ने भी लगातार अच्छा प्रदर्शन किया है, पाँच शतक लगाए हैं। विश्व कप 2019 की अगर अभी तक की बात करें 600 से ज़्यादा रन बना चुके हैं। और जब मौका विश्व कप के फाइनल में पहुंचने का था, फेल हो गए, तो ज़रूरत तो जाहिर तौर पर किसी भी खिलाड़ी के आंखें भरी जाएंगी। विश्व कप से जुड़ी लगातार खबरें हम आप तक पहुंचाते रहते हैं। हमारी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।